तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। अभी 25 अगस्त को हुआ है दंतेवाडा सहायक ग्रेड थ्री स्टेनोटाइपिस्ट का लिखित पेपर। और चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम जानते हैं इसके मॉडल-आंसर पर, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। बैलाडीला में एनएमडीसी लोहे खदान जो है कब चालू हुआ? दोस्तों ये चालू हुआ उन्नीस सौ अट्ठासी में। हिंदी शब्द विविध का अंग्रेजी शब्द कौन सा होगा? इसका ऑप्शन दोस्तों हमको मिल नहीं पाया है। दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों दही में पाया जाता है लैक्टिक अम्ल, ठीक है। प्रबल अम्ल में दुर्बल क्षार मिलाने से परिणाम क्या होता है? दोस्तों प्रबल अम्ल है और दुर्बल क्षार, दोस्तों घोल जो है अम्लीय होगा। अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों सही उत्तर है अनुच्छेद सत्रह। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो दोस्तों भारत के जो चीफ जस्टिस हैं वे दिलाते हैं। केशकाल घाटी में कितने घुमावदार मोड़ हैं? तो दोस्तों सही उत्तर यहाँ पर है बारह। बस्तर की पुरानी सरकारी भाषा क्या है? तो दोस्तों ये है हल्बी। गामाबाड़ा स्मारक किससे संबंधित है? दोस्तों यहाँ पर कुछ जो है त्रुटि लग रहा है हमको, ये गामाबाड़ा नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। हांदावाड़ा जलप्रपात कहाँ स्थित है? दोस्तों ये बारसूर में पड़ता है और वर्तमान में ये नारायणपुर में है, ठीक है। और नारायणपुर में ये हांदावाड़ा जो है कोई गांव है और गांव के पास ही ये जलप्रपात है, इसलिए इसको हांदावाड़ा जो है जलप्रपात कहा जाता है। वर्तमान में दोस्तों ये नारायणपुर जिला में पड़ता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कंप्यूटर के इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? मॉनिटर दोस्तों आउटपुट डिवाइस है। बस्तर का पहला सांसद कौन थे? दोस्तों बलीराम कश्यप जी थे, वे पहले सांसद थे। पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? तो दोस्तों चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को। छत्तीसगढ़ का वर्तमान वित्त मंत्री कौन है? तो दोस्तों वे हैं ओपी चौधरी जी। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? दोस्तों एस सोमनाथ जी वर्तमान अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लीजिए क्या बोल रहे हैं। यूएनओ के वर्तमान अध्यक्ष महासचिव कौन है? दोस्तों यह है एंटोनियो गुटरेस। पहला कंप्यूटर वायरस क्या है? तो दोस्तों ब्रेन नामक एक वायरस था जिसको पहला कंप्यूटर वायरस जो है माना जाता है। हॉटस्पॉट शब्द का प्रयोग किसने किया था? दोस्तों नॉर्मन मेरस थे, उन्होंने इस शब्द का पहला प्रयोग जो है किया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस ले लीजिए, भारत के प्रथम कंप्यूटर क्या है? तो दोस्तों ये सही प्रश्न ऐसा हो गया, भारत में निर्मित प्रथम जो है सुपर कंप्यूटर है वो कौन सा है? प्रथम कहना चाहिए दोस्तों। परम एट थाउजेंड जो है वो भारत में निर्मित प्रथम जो है दोस्तों सुपर कंप्यूटर है। अजमेर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों अजमेर जो है वो लूनी नदी के किनारे स्थित है। अ ई उ री कौन सा स्वर है दोस्तों? इसको बोला जाता है लघु स्वर। निम्न में शुद्ध शब्द कौन सा है? तो दोस्तों इसका क्या क्या शब्द था ये यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया गया, बट ये समझ लीजिए दो क्वेश्चन दोस्तों हिंदी का शुद्ध अशुद्ध से संबंधित था। ठाकुर देव किसके प्रमुख देव हैं? तो दोस्तों ये बैगा जनजाति हैं, उनके प्रमुख देव हैं। दूध लौटावा विवाह प्रचलित जनजाति है दोस्तों। मध्य प्रदेश के जो है गोंड जनजाति में ये विवाह जो है पाया जाता है। एक ही जो है भाई बहन के, जैसे भाई का पुत्र और बहन की पुत्री, इनका विवाह जो है हो जाता है। इसको आटा साटा विवाह भी कहा जाता है। अंडू का शॉर्टकट की क्या है दोस्तों? ये कंट्रोल जेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, झीरम घाटी से कौन सा राजमार्ग जो है वो गुजरती है? दोस्तों एन एच थर्टी है वो गुजरती है। साल में फूल लगने पर कौन सा जो त्यौहार है चैत माह में लगता है? दोस्तों ये है सरहुल। ये दोस्तों सर माने होता है सार को सर यहाँ बोला गया है, हुल माने फूल। तो साल के पौधे में, पेड़ में जब फूल लगता है तो सरहुल का त्यौहार जो है दोस्तों मनाया जाता है, चैत माह में ये होता है। छत्तीसगढ़ का नागलोक किसे कहा जाता है? दोस्तों ये तपकरा कहा जाता है, जसपुर का एक ब्लॉक है। हर्षचरित के लेखक कौन है? ये है दोस्तों बाण भट्ट। बस्तर संभाग में से कोई शिला शिलालेख जिसमें किसी वंश का लेख मिला हो? दोस्तों कांकेरा का सोमवंश। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भतरा जनजाति का माटी देव क्या है? दोस्तों ये है भैरम देव। किसी के मरने पर कौन सा गीत जो है गाया जाता है? दोस्तों ये गीत का नाम है Ghotu Pata. Question number thirty four, Bastar Dussehra की शुरुआत किसने किया? दोस्तों चालुक्य वंश के चौथे राजा पुरुषोत्तम देव ने जो है इस बस्तर दशहरा है उसकी शुरुआत की। जनजातियों को धेरसा त्यौहार किस विषय या कौन सी जनजाति द्वारा मनाया जाता है? दोस्तों ये कृषि विषय से संबंधित है, ठीक है, जनजाति तो मेरे को पता नहीं है, बाकी ये कृषि विषय से संबंधित है। परलकोट का विद्रोह कब हुआ था? दोस्तों 24 दिसंबर अठारह को परलकोट का विद्रोह जो है वो हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, भारत में पंचायती राज के पिता कौन है? दोस्तों बलवंत राय मेहता है। इन बलवंत राय मेहरा मेहता जो कमेटी है उन्हीं का रिकमेंडेशन था ये पंचायती राज। गूगल के वर्तमान सीईओ कौन है? दोस्तों सुंदर पिचाई है। विटामिन सी की कौन सी के कमी से कौन सा रोग होता है? दोस्तों स्कर्वी जो है वो रोग जो है होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इंद्रधनुष में बीच में कौन सा रंग होता है? दोस्तों ये है हरा रंग। जनजातियों का धेरसा त्यौहार किससे संबंधित है? दोस्तों ये हमने बता दिया कृषि से संबंधित है। इस प्रकार से दोस्तों हमको यहाँ पर बयालीस या तिरालीस क्वेश्चन एक और है। 2018 में किस राज्य ने अपना झंडा जारी किया था, अपना खुद का फ्लैग? दोस्तों ये है कर्नाटक, ठीक है। बयालीस तिरालीस क्वेश्चन दोस्तों हमको मिले हुए हैं। इसमें से जो ऑप्शन है वो हमने अपने हिसाब से बनाए हैं। बाकी क्वेश्चन दोस्तों नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट तक चांसेज है कि सही है, कुछ चीज़ें मिस्टेक याद करने में हो सकती है, ठीक है। बाकी दोस्तों इसमें जो आंसर है हो सकता है उसमें कोई आपको आपत्ति हो। अगर किसी क्वेश्चन में, किसी आंसर में आपको कोई दिक्कत हो नीचे जरूर कमेंट कीजिए, हम उसको जो है करेक्ट करने की कोशिश करेंगे। बाकी दोस्तों ये क्वेश्चन पेपर हमारे सेकंड लेवल मेंबरशिप में है, उन लोग के लिए ये दोस्तों कम्युनिटी पोस्ट में लगी हुई है, बाकी आप इसको नोट भी कर सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों और वीडियो आपको मिलती रहे, इसके लिए please subscribe the channel, share the video. Thank you, धन्यवाद।